दोस्तों, Naya Approach चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करते हैं दिल्ली के बारे में कि बिल्कुल दुल्हन की तरह सज धज के तैयार हो गई है मेहमानों को क्या करने के लिए, तो सेवा करने के लिए, उसको स्वागत के लिए तैयार हो गई है। आप देखेंगे जी ट्वेंटी की बात हो रही है कि जी ट्वेंटी में आप देखेंगे कि पहली बार हुआ है इंडिया की होस्ट कर रहा है, उसको पहली बार मौका मिला है। इसलिए भारत सरकार नहीं चाहती कि किसी तरीके से कोई भी चूक हो, इसलिए बहुत बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज कर रही है। और न सिर्फ कर रही है बल्कि पूरी दुनिया को आप देखेंगे शायद ही कंट्री हो जिसको छोड़ी हो, सबको आमंत्रित किया है भारत सरकार ने, ताकि एक एक पर्व के रूप में और एक जैसे शादी होता है शादी की तरह एक सेलिब्रेशन किया जा रहा है, इसको तैयारी की जा रही है। तो आप देखेंगे तो ये 9 और 10 सितंबर को आप देखेंगे दिल्ली में होगा इसका। और उसका जो थीम है, थीम में देखिए कितनी बड़ी बात है कि थीम रखा गया वसुधैव कुटुंबकम। इसका मतलब ही है आप देखेंगे one earth one family one future, यानी पूरी दुनिया को कनेक्ट करने की बात की जा रही है और सारे देशों के साथ मिल करके आगे बढ़ने की बात की जा रही है। इसमें साफ-साफ मैसेज भारत सरकार ने इसमें दिया है। तो आप देखिए इसका थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कर सकते हैं। और ये जी ट्वेंटी के बारे में जानते हैं कि आखिर जी ट्वेंटी है क्या, तो ये ग्रुप है, 20 कंट्री का ग्रुप है। आप देखेंगे 19 कंट्री और एक यूरोपियन यूनियन, दोनों को मिला करके आप देखेंगे 20 बना है। और इसकी शुरुआत हुई थी 1999 में, ठीक है, वहां से स्टार्ट हुआ है। और इसका मेंबर आप देखेंगे 19 कंट्री होगा और एक यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन, यूरोपियन यूनियन में आप देखेंगे 28 कंट्री है। तो आप देखिए कि बीस कंट्री, उन्नीस ऐसे हो गए और सारे यूरोपियन यूनियन 28 कंट्री वैसे हो गए। और उसके अलावा बहुत सारे कंट्री को इन्होंने बुलाया है। तो आप सोचिए कि कितने सारे कंट्री हो जाएंगे और सबको मेहमान को बहुत अच्छे से केयर किया जा रहा है। और देखिए कि एक जैसे हुआ था कि लंगूर, लंगूर का स्टैचू लगाया गया है, क्यों? क्योंकि हमारे मेहमानों को कोई बंदर अटैक न कर दे, तो इसकी भी तैयारी की गई है ताकि किसी तरह का कोई चूक नहीं होना चाहिए इस बार। तो अब इसका समझते हैं कि मेंबर कौन-कौन से कंट्री हैं। अगर मेंबर हैं तो टोटल कंट्री का हम लोग देख लेते हैं। तो बात करते हैं दक्षिण अमेरिका से स्टार्ट करेंगे तो अर्जेंटीना हो गया पहला, ब्राजील हो गया, ये देखिए मैक्सिको हो गया, यूएसए हो गया, कनाडा हो गया है, ये मेंबर हैं उनके, फ्रांस हो गया, इटली हो गया, जर्मनी हो गया, यूके हो गया, रसिया हो गया, सऊदी अरबिया हो गया, तुर्की हो गया, साउथ कोरिया हो गया, जापान हो गया, चाइना हो गया, इंडोनेशिया हो गया। तो इसके साथ साथ आप देखिए इंडिया है ही, साउथ अफ्रीका हो गया और ये ऑस्ट्रेलिया हो गया और उसके साथ साथ यूरोपियन यूनियन, यानी 28 कंट्री ये भी हो गए। तो आप देखेंगे ये सारे मेंबर जी ट्वेंटी के मेंबर हैं। आप जब मेंबर हैं तो आपको पता होना कि क्यों बनाया गया है, तो आखिर ये उद्देश्य क्या है जी ट्वेंटी बनाने का। तो आप देखिए इसका उद्देश्य जो पर्पस है, ये एक तरह का अंतर्राष्ट्रीय मंच, इंटरनेशनल एक फोरम है जिसपे आप क्या करता है, पूरी दुनिया की जितने भी इकोनॉमी एक्टिविटी होती है उसकी काम होती है, फाइनेंशियल इशू को देखा जाता है, हेल्थ से रिलेटेड देखा जाता है इशू, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास की बात की जाती है। और आपस में जितने मेंबर हैं आपस में कोऑर्डिनेशन का काम करते हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे वो हेल्थ से जुड़ा हो, सोशल इशू हो, किसी भी तरीके से ये लोग आपस में सारा कंट्री मिल करके हर साल आप देखेंगे इसकी मीटिंग होती है। तो अब मीटिंग में आप देख लीजिए कि जो मीटिंग हुई है अभी 2022 में, यानी पिछले वाला जो हुआ था मीटिंग बाली में हुआ था, इंडोनेशिया में, ठीक है। और वहीं 2023 में आप देख रहे हैं इंडिया में हो गया, दिल्ली में। वहीं 2024 यानी इंडिया जैसे होस्ट खत्म होगा, ये इसको दे दिया जाएगा किसको, ब्राजील को दे दिया जाएगा। और ब्राजील 2024 में रियो डी जेनेरियो शहर है, वहां पे यहाँ पे होगा 2024 में। और 2025 की बात करें तो साउथ अफ्रीका में 25 में, यानी पहले से ये फिक्स हो गया कि कब कौन कंट्री में होस्ट करने वाला, ये सारा आपका डेटा हो गया। तो इसकी बात करते हैं कि आखिर इसका कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो आप देखेंगे पूरी दुनिया का, आप देखेंगे जी ट्वेंटी है, पॉपुलेशन की बात किया जाए तो टू थर्ड ऑफ पॉपुलेशन ये कंट्रीब्यूट करता है सिर्फ जी ट्वेंटी। आप देखिए कि इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि तीन में दो तिहाई आपको देखेंगे तो पॉपुलेशन में कंट्रीब्यूट करता है। जितना बड़े बड़े पॉपुलेशन वाले कंट्री हैं, इकोनॉमी है, सारे सब इसमें शामिल हैं। वहीं अगर ग्लोबल ट्रेड की बात किया जाए तो पूरी दुनिया का जितना ग्लोबल ट्रेड होता है उसका 75 परसेंट क्या हो रहा है, जी ट्वेंटी के मेंबर से हो रहा है। आप देखिए वहीं वर्ल्ड की जीडीपी की बात किया जाए, पूरे वर्ल्ड में जितने जीडीपी जो मेजर जीडीपी है उसका पचासी परसेंट कंट्रीब्यूशन क्या है, ओनली जी ट्वेंटी का है। तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा ये ग्रुप है और टॉप ग्रुप है जिसकी वजह से इतने सारे इकोनॉमी एक्टिविटी हो रहे हैं। तो आप देखेंगे, और ये सबसे बड़ी सवाल उठता है कि जी ट्वेंटी जो बना है, आप देखेंगे हर कंट्री का एक अलग-अलग हेडक्वार्टर होता है, लेकिन जी ट्वेंटी का कोई हेडक्वार्टर नहीं है, कहीं भी नहीं है। सिर्फ आप देखेंगे कि जो कंट्री जिस टाइम होस्ट करता है, जैसे इंडिया को दे दिया गया तो इसका सारा काम इंडिया देखेगा, फिर अगला जो हो गया ब्राजील का दिया गया तो ब्राजील करेगा। इसका कोई ऑफिशियल ऐसा कोई सेक्रेटरी या कोई ऐसा कोई वो सचिवालय या ऑफिस या हेडक्वार्टर किसी तरह का कुछ नहीं बना हुआ है। तो ये पहला है। अगर यूपीएससी में क्वेश्चन आता है, स्टेटमेंट दे देगा कि इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, तो शायद कंफ्यूज हो जाएंगे, सही मार देंगे, लेकिन ये गलत होगा क्योंकि हेडक्वार्टर है ही नहीं जी ट्वेंटी का। तो ये अपने आप में एक यूनिक है, आप देख सकते हैं इसको। और ये जब दिल्ली में होस्ट हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि बहुत सारा फर्क भी पड़ेगा। आप तीन दिन का एक तरह से लॉकडाउन लगाया जा रहा है, मिनी लॉकडाउन, जिसमें क्या होगा कि इकोनॉमिक तो पड़ेगा ही, इसका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है, क्योंकि हज़ारों करोड़ हो सकता है कि नुकसान हो तीन दिनों में, तो उसका इंपैक्ट पड़ेगा। लेकिन क्या कीजिएगा, एक होस्टिंग की बात है, अगर इसके अलावा भी अगर ऑप्शन होता तो शायद गवर्नमेंट करती, लेकिन ये क्या है कि हजारों करोड़ का हो सकता है इकोनॉमी नुकसान हो, उसकी एक्टिविटी कम, तीन दिन बंद होने की वजह से। तो सरकार को यही कोशिश करना है कि तीन दिन में हजारों करोड़ हो सकता है नुकसान हो, लेकिन कई लाख करोड़ का इसका आगे जो हमारा मंच बनेगा, जो हमारा आपसी जो कोऑर्डिनेशन होगा, जो डील होगा जी ट्वेंटी में, तो आप देखेंगे इससे भी कहीं ज़्यादा हो सकता है। तो ये पहली बार होस्ट हुआ है, इसलिए इस तरीके की स्वागत की जा रही है। तो आप देखेंगे भारत ने जो बुलाया है, जो आमंत्रित किया है, ये तो ग्रुप हमने देखा कि 19 कंट्री या प्लस यूरोपियन यूनियन के 28 कंट्री को। इसके साथ साथ आप देखेंगे जितने मुस्लिम कंट्री है, जैसे यूएई हो गया, मिस्र हो गया, नाइजीरिया हो गया, और भी बहुत सारे कंट्री को इसने सिंगापुर को बुलाया है। और आप देखेंगे अफ्रीका के चौवन कंट्री है, सबको इनवाइट किया है। और इसमें मोदी जी ने साफ साफ प्राइम मिनिस्टर ने यह बात बोला है कि जी ट्वेंटी का भी अब विस्तार होना चाहिए, यानी इसको जोड़ने की उन्होंने बात की है कि अफ्रीका देश को भी इसमें शामिल करने की बात की है। तो आप देखिए कि बहुत सारे कंट्री को, और यही नहीं, आगे देखिए डब्ल्यू टी ओ, डब्ल्यू टी ओ को भी नहीं छोड़ा, डब्ल्यू टी ओ को भी बुलाया गया, वर्ल्ड बैंक को बुलाया गया है, डब्ल्यू एच ओ को भी बुलाया गया है, ओ ई सी डी होता है जो बहुत बड़ा इकोनॉमी एक्टिविटी का, का करता है, आसियान के जो कंट्री है, ग्रुप है, इनको भी सबको बुलाया गया, इनवाइट किया गया। तो आप देखिए कि लगभग जितने भी मेजर कंट्री हैं जहां से इंडिया जो डील करती है, काम करती है, लगभग सारे देशों को आमंत्रित की है, इन्विटेशन दी है और लगभग सब लोग आ रहे हैं। कौन नहीं आ रहा है? सिर्फ दो ही लोग हैं, एक पुतिन साहब हो गए और दूसरा हो गए जिनपिंग, यही दो नहीं आ रहे हैं, बाकी सारे लोग आ रहे हैं और सब लोग इसका कर रहे हैं। तो ये रहा हमारा जी ट्वेंटी के ऊपर, कैसा लगा जरूर बताइए।